दोस्तों, अगर आप railway exam, NTPC plus group D exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये स्पेशल बुक ये आपके लिए है। और स्पेशल क्यों है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। इसमें फुल सिलेबस वाइज जो है कंटेंट पूरा कवर किया गया है। इसमें 4000 प्लस क्वेश्चन आंसर आपको मिलते हैं, वन लाइनर क्वेश्चन मिलेंगे, साथ में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेंगे। इसमें सोल्यूशन के साथ दिया गया, ट्रिक के साथ। सबसे बड़ी बात दोस्तों, इसमें आपको फ्री मॉक टेस्ट दिया गया, ट्वेंटी से टेस्ट इसमें दिया गया है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी पिछले वर्षों में जो पूछे गए रेलवे एग्जाम में, वो भी इसमें शामिल किया गया है। और दोस्तों, इसमें खास ये है कि मात्र थर्टी फाइव रुपीज़ की बुक है। ये ऑफर चल रहा है कुछ दिनों के लिए। आप हमारे सब्सक्राइबर हैं, Online Study Point subscriber के लिए बुक वैसे सिक्सटी रुपीज़ की थी, लेकिन आपके लिए थर्टी फाइव रुपीज़ की है। थर्टी फाइव रुपीज़ में इतना अच्छा कंटेंट दोस्तों आपको कोई प्रोवाइड नहीं करेगा, इसलिए आप इस बुक को ज़रूर परचेज़ कर लें। परचेज़ कैसे करेंगे, इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप परचेज़ कर सकते हैं। और ये बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगी, तो आपको जो भी लैंग्वेज रहे वो आप देख सकते हैं। हिंदी प्लस इंग्लिश में काफ़ी अच्छी बुक है, कम प्राइस में आपको इतना अच्छा कंटेंट मिल रहा है, आप ज़रूर परचेज कर लें। किसी तरह क्वेरी है आपको तो उस, आपको इसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर भी मिल जाएगा, उस नंबर पे भी आप कॉल करके क्वेरीज को अपना पूछ सकते हैं, ठीक है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 10 मार्च और स्टार्ट करते हैं आज करंट अफेयर्स। पहला क्वेश्चन है हमारा, वित्त मंत्रालय में वित्त सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो वित्त मंत्रालय में वित्त सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है सुभाष चंद्र गर्ग को। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे बता दूं आपको कि वित्त मंत्रालय की स्थापना कब हुई थी? 29 अक्टूबर 1946 में वित्त मंत्रालय की स्थापना हुई थी। वर्तमान में भारत के वित्त मंत्री कौन है? अरुण जेटली जी हैं, वित्त मंत्री अरुण जेटली। और अगर बात करें कि नया वित्त सचिव किसे नियुक्त किया गया है वित्त मंत्रालय में, सुभाष चंद्र गर्ग जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय कंपनी कानून न्यायाधिकरण की दो नई बेंच कहाँ स्थापित होगी? तो ये स्थापित होगी दोस्तों अमरावती और इंदौर में, ऑप्शन बी। भारत सरकार ने मामलों के तेजी से निपटाने के लिए राष्ट्रीय कंपनी कानून न्यायाधिकरण की दो नई पीठों की स्थापना को मंजूरी दे दी है और यह पीठ की स्थापना आंध्र प्रदेश के अमरावती और एमपी के इंदौर में की जाएगी। अमरावती में जो स्थित पीठ का अधिकार क्षेत्र आंध्र प्रदेश और इंदौर में स्थित जो बेंच का अधिकार पीठ होगा मध्य प्रदेश का राज्य का होगा, ठीक है। तो अमरावती में अधिकार क्षेत्र होगा आंध्र प्रदेश का और इंदौर में एमपी क्षेत्र इसका अधिकार क्षेत्र होगा। तो राष्ट्रीय कंपनी कानून न्यायाधिकरण की दो नई बेंच कहाँ स्थापित होगी? अमरावती और इंदौर में। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रधानमंत्री मोदी जी ने पंडित दीनदयाल उपाध्याय पुरातत्व संस्थान का उद्घाटन कहाँ किया है? तो मोदी जी ने पंडित दीनदयाल उपाध्याय पुरातत्व संस्थान का उद्घाटन किया है ग्रेटर नोएडा में। मोदी जी ने 9 मार्च को ग्रेटर नोएडा में पंडित दीनदयाल उपाध्याय पुरातत्व संस्थान का उद्घाटन किया है। और पुरातत्व संस्थान संस्कृत मंत्रालय के तहत भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का अकादमिक विंग है। इसका उद्देश्य क्या है इस संस्थान का? तो छात्रों को पुरातत्व के क्षेत्र में उत्कृष्टता प्रदान करने का अवसर प्रदान करना, ठीक है। तो मोदी जी ने पंडित दीनदयाल उपाध्याय पुरातत्व संस्थान का उद्घाटन कहाँ किया है? ग्रेटर नोएडा में।
क्वेश्चन नंबर फोर्थ है दोस्तों, अयोध्या विवाद में मध्यस्थता करने वाला तीन सदस्यीय पैनल का अध्यक्ष कौन होगा? तो इस पैनल के अध्यक्ष होंगे F M Ibrahim Kalifulla. Option B correct हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ ने 8 मार्च को अयोध्या विवाद में मध्यस्थता हेतु तीन सदस्यीय पैनल का नियुक्त किया है। और आपको बता दें कि इस पैनल के सदस्यों में चेयरमैन के रूप में सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश एफ एम आई खलीफुल्ला होंगे, जबकि जो आर्ट ऑफ लिविंग के लिविंग के संस्थापक हैं श्री श्री रविशंकर और श्री राम पांचू, जो वरिष्ठ वकील हैं और वैकल्पिक विवाद समाधान में अनुभव रखते हैं, इनके सदस्य होंगे। दो सदस्य और कौन-कौन से होंगे? तो आर्ट ऑफ लिविंग के जो फाउंडर हैं श्री श्री रविशंकर जी और श्री राम पांचू, ये दो अन्य सदस्य होंगे। उसके अध्यक्ष कौन बने हैं? ये बने सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश एफ एम आई खलीफुल्ला। ठीक है, और ये मध्यस्थता जो है यूपी के फैजाबाद जिले में शुरू होगी, यूपी के फैजाबाद में। ठीक है, तो अयोध्या विवाद में मध्यस्थता करने वाला तीन सदस्यीय पैनल का अध्यक्ष चेयरमैन कौन होगा? सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश एफ एम इब्राहिम खलीफुल्ला। अगला क्वेश्चन है फिर हमारा, मार्शल द्वीप समूह द्वारा 2019 में लॉन्च की गई डिजिटल मुद्रा का नाम क्या है? इसका नाम है S O V, S O V, ठीक है, ऑप्शन सी। मार्शल आइसलैंड इस साल एस ओ वी नाम की डिजिटल मुद्रा लॉन्च करेगा और ये मार्शल आइसलैंड की सरकार ने डिजिटल मुद्रा को विकसित करने हेतु इसराइल की कंपनी नीमा के साथ साझेदारी की है। ठीक है, इसराइल कंपनी नीमा के साथ। आपको बता दें कि सिर्फ पचपन हज़ार की आबादी वाले छोटे प्रशांत एटोल राष्ट्र मार्शल आइसलैंड ने 2018 में डिजिटल मुद्रा को कानूनी निविदा के रूप में विकसित करने हेतु कानून पारित किया था। ठीक है, तो ये एस ओ वी मुद्रा डिजिटल मुद्रा लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, पॉलिटिशियन ऑफ द ईयर 2019 किसे चुना गया है? सादिक खान को। देखिए दोस्तों, ब्रिटेन का जो साप्ताहिक समाचार पत्र है एशियन वॉइस, एशियन वॉइस द्वारा आयोजित वार्षिक political and public life awards में लंदन के मेयर सादिक खान को पॉलिटिशियन ऑफ द ईयर चुना है, सादिक खान को, और उन्हें राजनीतिक जीवन में उनके निरंतर योगदान के लिए सम्मानित किया गया है। और ब्रिटेन के रक्षा मंत्री गेविन विलियमसन को cabinet minister of the year और भारतीय मूल की राजनीतिक प्रीति पटेल को Conservative Party MP of the year नामित किया गया है। तो ब्रिटेन के जो रक्षा मंत्री हैं गेविन विलियमसन को cabinet minister of the year और जो भारतीय मूल की राजनीतिक हैं प्रीति पटेल को Conservative Party MP of the year नामित किया गया, जबकि पॉलिटिशियन ऑफ द ईयर 2019 किसे चुना गया है? सादिक खान को। और ये ब्रिटेन का जो साप्ताहिक समाचार पत्र है वीकली एशियन वॉइस द्वारा आयोजित किया गया वार्षिक political and public life awards में लंदन के मेयर हैं ये, लंदन के मेयर सादिक खान को ये चुना गया है।
चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। कितने सार्वजनिक और निजी और विदेशी बैंकों पर आरबीआई द्वारा इकहत्तर करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है? Thirty six, option C, thirty six. देखिए दोस्तों, आरबीआई ने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 9 मार्च को 36 सार्वजनिक, निजी और विदेशी बैंकों पर इकहत्तर करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है और यह जुर्माना स्विफ्ट संचालन का समय सीमा पर कार्यान्वयन और सुदृढ़ीकरण पर विभिन्न निर्देशों का पालन न करने के लिए लगाया गया है। इन बैंकों में bank of Baroda, ICICI bank, SBI और यस बैंक भी शामिल हैं। आपको बता दें कि स्विफ्ट एक ग्लोबल मैसेजिंग सॉफ्टवेयर जिसका इस्तेमाल वित्तीय संस्थाओं द्वारा लेन देन के लिए किया जाता है। ठीक है, तो ये लगाया गया आरबीआई द्वारा। आरबीआई की बात करें, यहाँ पे आरबीआई की बात हो रही है तो बता दें आरबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। भारत सरकार के केंद्रीय बैंक है। इसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 में, राष्ट्रीयकरण किया गया था 1 जनवरी 1949 में। वर्तमान में गवर्नर कौन है आरबीआई के? शक्तिकांत दास हैं। तो ये आप फैक्ट याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर एट है, दक्षिण तट रेलवे का ऑफिसर ऑफ स्पेशल ड्यूटी किसे नियुक्त किया गया है? एस एस श्रीनिवास को। दोस्तों रेलवे मंत्रालय ने 8 मार्च को एस एस श्रीनिवास को साउथ कोस्ट रेलवे का ऑफिसर ऑफ स्पेशल ड्यूटी नियुक्त किया है। और आपको बता दें कि भारतीय रेलवे कार्मिक सेवा अधिकारी एस एस श्रीनिवास दक्षिण मध्य रेलवे के मुख्य कार्मिक अधिकारी के रूप में कार्यरत थे। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, 8 मार्च को औपचारिक भारत जापान अंतरिक्ष वार्ता कहाँ आयोजित की गई है? तो आयोजित की गई दोस्तों न्यू दिल्ली में, ऑप्शन सी। औपचारिक भारत जापान अंतरिक्ष वार्ता नई दिल्ली में 8 मार्च को आयोजित की गई थी और इस वार्ता से दोनों देशों को बाहरी अंतरिक्ष से संबंधित मंत्रालयों और एजेंसियों के साथ लाने और संबंधित अंतरिक्ष नीतियों पर सूचना के आदान प्रदान का अवसर प्रदान हुआ है। ठीक है, बात हो रही है यहाँ पे जापान की, तो जापान की कैपिटल क्या है? टोक्यो है जापान की कैपिटल। और जापान के वर्तमान में प्राइम मिनिस्टर कौन है? शिंजो आबे हैं prime minister. Question number tenth है, भारत ने मार्च 2019 में चीन में अपना तीसरा आईटी गलियारा कहाँ शुरू किया है? किया है जियांगसू में। ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, भारत ने चीन में अपने तीसरे सूचना प्रौद्योगिकी गलियारे की शुरुआत की है जो भारतीय और चीनी कंपनियों के बीच साझेदारी को सुगम बनाएगा। और आईटी गलियारे को राष्ट्रीय सॉफ्टवेयर और सेवा कंपनी संघ और चीन के सुझोऊ शहर में जियांगसू प्रांत द्वारा विकसित किया गया था। और चीन की बात करें तो चीन की कैपिटल क्या है? बीजिंग है। ठीक है, चीन की कैपिटल क्या है? बीजिंग। और यहाँ की जो लार्जेस्ट सिटी है शंघाई है। और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं, चीन के प्राइम मिनिस्टर हैं ली केकियांग। और बात करें अगर यहाँ के राष्ट्रपति की, प्रेसिडेंट की, तो वो हैं जिनपिंग, ठीक है, शी जिनपिंग है प्रेसिडेंट। अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन पूछा था स्वच्छ सर्वेक्षण दो हज़ार उन्नीस के तहत किस शहर को सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार मिला है। करेक्ट आंसर था इसका इंदौर, लगातार तीसरी बार पुरस्कार जीता है सबसे स्वच्छ शहर भारत का। फिर आज का सवाल है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस सात मार्च, आठ मार्च, ग्यारह मार्च, बारह मार्च। फटाफट इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें अपने सभी दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करें। और कल की वीडियो यदि आपने नहीं देखी है नौ मार्च की, तो यहाँ पे एंड स्क्रीन में आती है, आप ज़रूर देख लिया करें, वीडियो लाइक करें, शेयर करें। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, आप स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें, पढ़ते रहें। जय हिंद, जय भारत।